नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त रॉबिन और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Robin fashion designer में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको bataunga platowalasuit किस प्रकार से उसकी cutting और stching होती है। दोस्तों, इस सूट को datswalasuit भी बोलते हैं और ये सूट्स ज़्यादातर हमारे हरियाणा, पंजाब और ये हमारा जो पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान है वहाँ के महिलाएं ज़्यादातर इस तरह के सूट्स पहनती हैं और आजकल इस तरह के सूट का ट्रेंडिंग हमारे बाकी जो दूसरे प्रांत हैं वहाँ पे भी काफ़ी चल गया है। तो दोस्तों, इस तरह के जो सूट की cutting किस प्रकार से होती है और कैसे इसकी stching होगी, मैं आपको ओनली इसकी प्लेट्स और साइड की fitting के बारे में आज की वीडियो में bataunga. बाकी फुल डिटेल्स में अगर आपने देखना हो कि Ladies suit की cutting और Ladies suit की कुर्ती की किस प्रकार से stching होती है तो उसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आप चाहो तो डिस्क्रिप्शन में जाके बाकी की वीडियो की डिटेल्स देख सकते हो। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, मैं cutting करने जा रहा हूँ platowalasuit की। सबसे पहले ये देखिए, इस कपड़े को मैंने इस प्रकार से बिछा लिया है। ये कपड़ा डबल है, ये देखिए। इसको इस प्रकार बिछाने के बाद सबसे पहले मैं इसमें निशान लगाऊंगा इस तरह से, एक सीधा निशान, ताकि ये जो नीचे से छोटा बड़ा है ये इक्वल हो सके। और इस निशान से जो है हम इसकी cutting करेंगे। और इसके अलावा जब भी आप कोई सूट बनाते हो, अगर सूट में नीचे सिलाई लगानी हो, यानी कि सिलाई वाला बनाना हो, तो उसको आप नीचे से मार्जिन रखें एक इंच। और अगर सूट में तुरपाई करनी हो तो उसमें आप दो, सवा दो, ढाई, तीन इंच तक नीचे से रख सकते हो। इसलिए दोस्तों इसमें मैं ढाई इंच का मैं नीचे मार्जिन लेके चल रहा हूँ, जो हम इसमें फोल्ड करेंगे और नीचे इसमें होगी तुरपाई। अब दोस्तों सबसे पहले हम इसकी लेंगे लंबाई। ये जो सूट है, इस सूट की जो लंबाई है दोस्तों वो है अड़तीस इंच। ये देखिए, अड़तीस इंच पर एक मैंने निशान लगाया है और ये इसकी लंबाई हो गई। और आधा इंच इसमें मार्जिन में चला जाएगा, इसलिए इसको मैं साढ़े अड़तीस इंच पर एक निशान लगाऊंगा। और ये इस तरह से मैंने साढ़े अड़तीस इंच पर एक निशान लगा दिया है। और दोस्तों ये सूट, ये जो सूट है, इस सूट में पीछे से जो गला बनेगा वो बनेगा छः इंच का। और आपको, आप हमारी जो पुरानी वीडियो है जो मैंने ऑलरेडी यूट्यूब पे डाली हुई हैं, उसमें आपको सूट cutting की वीडियो देखनी हो आप उसमें देख सकते हो आराम से। आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में कि जो गला होता है, शोल्डर होता है, उसका किस हिसाब से पूरा मेजरमेंट लिया जाता है। फुल डिटेल के लिए आप उसमें देख सकते हो। तो दोस्तों इस जगह से रखना है मैंने छः इंच, जनरली यही नाप होता है अगर पीछे से गला डीप करना हो। और जो उसका आर्मोल होता है, मुड्डा होता है, जिस जैसे इस जगह से छः है तो इस जगह से हमें आधा इंच एक्स्ट्रा लेके चलना होता है, यानी कि साढ़े छः पर निशान लगाना होता है। परंतु दोस्तों इसमें क्या है, मुड्डे वाली जगह पे प्लेट्स डलेगी और प्लेट्स में आधा इंच मार्जिन एक्स्ट्रा चला जाता है। इसलिए जब भी आप platowalasuit काटो तो मुड्डा जो है आपको सात इंच पे काटिंग, उसकी cutting करनी है, यानी सात इंच पर निशान लगाना है। जनरली हम साढ़े छः पर निशान लगाते हैं और platowalasuit में जो है सात इंच पे आपको निशान लगाना है और इस तरह से आपको एक निशान लगा लेना है।
तो दोस्तों ये तो हो गया आर्मोल का निशान। अब आपको जो कमर वाली शेप देनी है, कमर की शेप के लिए आपको जो निशान लगाना है, शोल्डर वाली जगह से जो निशान लगेगा, जनरली हम निशान लगाते हैं साढ़े चौदह या पंद्रह या साढ़े पंद्रह के बीच में, तो आप अपनी सुविधा के अनुसार रख सकते हो। तो इसमें जो मैं कमर का जो फिटिंग का निशान लगेगा वो मैं लगा रहा हूँ इसमें दोस्तों साढ़े चौदह इंच पर। ये साढ़े चौदह पर मैंने निशान लगा लिया है कमर का। और दोस्तों जो चाक पे निशान लगते हैं, शोल्डर से आपको नापना है इक्कीस इंच। इक्कीस इंच पर आपको चाक cutting का निशान लगाना है। तो दोस्तों ये सारे निशान मैंने लगा लिए हैं, मुड्डे का, ये कमर का और ये इसके हिप्स का। अब फ्रेंड्स इसका मैं आपको बताता हूँ नाप क्या है। और इस जगह से आप देख लें, जैसे इस जगह से छः इंच आ रहा है तो छः इंच आपको निशान इधर से एक लगाना होता है और इस निशान को आपस में आप मिला दें। दोस्तों ये जो सूट है, इस सूट का जो सीना है यानी कि जो ब्रेस्ट साइज़ है वो है पैंतीस इंच। और जो cutting का फार्मूला हमारा वही है पुराना वाला, इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा ऐड नहीं करना। पैंतीस जो है, पैंतीस में आपको सिर्फ तीन इंच एक्स्ट्रा लेके चलना होता है। पैंतीस और तीन हो गए अड़तीस, और अड़तीस का जो चौथा भाग होता है वो होता है साढ़े नौ। तो आपको साढ़े नौ पर एक निशान लगाना है इस तरह से। कमर दोस्तों इसकी तीस इंच है, तो तीस में तीन इंच एक्स्ट्रा ऐड करने के बाद बन जाता है तैंतीस, और तैंतीस का जो चौथा हिस्सा बनता है वो बनता है सवा आठ। ये सवा आठ इंच पर एक निशान लगा दिया है मैंने, क्योंकि दोस्तों इसमें प्लेट्स डलेंगी इस जगह पर, तो इसमें प्लेट्स के लिए हमें एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेना होगा। ये मैंने एक इंच एक्स्ट्रा प्लेट्स के लिए ले लिया है। अब दोस्तों इसका जो हिप का साइज़ है, हिप है पैंतीस इंच, और पैंतीस में भी हम तीन इंच एक्स्ट्रा ऐड करेंगे तो अड़तीस हो जाएगा, और अड़तीस का जो चौथा भाग बनता है वो बनता है साढ़े नौ। इस प्रकार से दोस्तों ये एक निशान लगा लिया है मैंने। अब फ्रेंड्स ये जो निशान लगाए हैं मैंने, इन निशानों को आप आपस में इस प्रकार से मिला दें। इसका जो घेर बनेगा दोस्तों, आपको हिप्स के अकॉर्डिंग घेर रखना है। जैसे साढ़े नौ यहाँ से आ रहा है तो आपको साढ़े नौ ही को यहाँ पर रखना है। ये स्ट्रेट घेर बनेगा इसका। और इस तरह से आप एक निशान इसमें आपस में इनको मिलाकर लगा दें। तो दोस्तों अब तक जो ये मैंने निशान लगाए हैं, ये जनरली जिस तरह से सूट की cutting होती है उसी हिसाब से मैंने इसके जो निशान लगाए हैं। परंतु दोस्तों इसमें हमने लगानी है प्लेट्स। तो प्लेट्स के लिए जो फार्मूला है वो आप, आपको मैं बताता हूँ क्या है। जब भी आप किसी सूट की cutting करते हो प्लेटों वाले की, तो आपको ये जो साइज़ होता है ये वाला जो ऊपर से लेनी होती है जनरल जो प्लेट्स होती है, जब भी आप प्लेट्स लगाओ तो ये देखें दोस्तों, इस जगह से आपको नाप करना है और इस जगह से लेकर यहाँ तक जहाँ पर भी आपका पॉइंट बन रहा हो प्लेट का, उस जगह से आपको प्लेट लगानी है। तो जनरली जो नाप बनता है दोस्तों सामान्यतर सूटों में शोल्डर वाली जगह से जो प्लेट्स डलती है वो डलती है साढ़े दस इंच पर। आप साढ़े दस इंच पर एक निशान लगाएं।
और प्लेट्स की जो दूरी होती है वो होती है दोस्तों साढ़े सात इंच। इस तरह से आप साढ़े सात पर एक निशान लगा लें और यहाँ से जो डिस्टेंस रखना होता है वो हमें रखना होता है साढ़े तीन इंच पर, इस तरह से। तो दोस्तों ये जो निशान हैं, अब इन निशानों को आपस में आपको मिलाना है इस तरह से देखें, यानी कि ये जो है सेंटर वाली प्लेट से। अब दोस्तों ये जो प्लेट्स है, इस प्लेट्स के अंदर जो देना है मार्जिन, हमने आधा आधा इंच इसके अंदर मार्जिन हमने देना है, तो इसलिए आप इसमें इस तरह से निशान लगा लें। ये आपको जो निशान दिख रहा होगा दोस्तों, ये टोटल जो मार्जिन है, ये टोटल मार्जिन एक इंच का मैंने इसके अंदर लिया है। ये देखिए एक इंच है, ये जो मैंने एक्स्ट्रा इधर एक इंच लिया था वो सारा का सारा इस जगह कवर्ड हो जाएगा। अब दोस्तों ये निशान लगाने के बाद आपको करना क्या है, इधर से नापना है दो इंच, दो इंच एक निशान आपको इधर लगाना है और दो इंच का एक निशान आपको इधर लगाना है। अब ये जो तीन निशान है दोस्तों, एक दो तीन, अब जैसे ये जो निशान लगाया है दो इंच वाला, इस दो इंच वाले निशान को आपको मिलाना है इस पॉइंट पे और इस वाले निशान को आपको मिलाना है इस जगह, इसकी कमर वाली जगह पर, और इस तरह से आप एक निशान लगा लें। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस तरह से हमारे तीनों प्लेटों के जो निशान लग चुके हैं, एक दो तीन। अब फ्रेंड्स करना क्या है, अब हमने करनी है इसकी cutting. cutting किस प्रकार से होगी वो मैं आपको बता देता हूँ। इस जगह से आपको गोलाई देनी है और गोलाई देते समय आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, ये जो डिस्टेंस होता है ये हमने कम से कम डेढ़ इंच रखना होता है। अब फ्रेंड्स जो cutting होगी, cutting देखें किस प्रकार से इसकी मैं करता हूँ। तो दोस्तों ये देखिए, ये है इसकी टोटल cutting आगे और पीछे वाले पार्ट्स की। अब हमें इसमें ये जो निशान हमने लगाए हैं, इन निशानों को इस प्रकार से आप इसको आगे और पीछे वाले पार्ट्स को हटा लें।
अब जिस हिसाब से हमने ये निशान लगाए हैं, ये निशान आपको सेम उसी तरफ चाहिए, तो उसके लिए बहुत बढ़िया एक फार्मूला बताता हूँ आपको। इस प्रकार से इस सूट को पलट लेना है और थोड़ा सा इस पर हाथ मारना है इस तरह से। इससे क्या होता है दोस्तों, ये जो निशान है सारे उभर के इस तरफ आ जाते हैं और हमें फिक्स अंदाज़ा रहता है कि कहाँ पर ये देखिए ये निशान दिख रहा है आपको, हमें प्लेट्स लगानी है। इसी प्रकार से ये है और इसी तरह से ये निशान हमें यहाँ पर उभर कर आ गया है, जिससे कि हमें अंदाज़ा हो जाएगा कि इसी जगह पर सेम हमने प्लेट्स लगानी है। तो दोस्तों इस तरह से ये देखिए एक दो तीन, एक दो तीन आगे वाला पार्ट से जो इसमें प्लेट्स लग जाएंगी। अब फ्रेंड्स ये जो मैंने फिटिंग का निशान लगाया है, ये जो निशान है इस निशान पर सिलाई नहीं लगेगी। जब इसकी फिटिंग होगी उसके लिए हम दोबारा से निशान लगाएंगे। ये केवल एक जनरली मैंने आपको मेज़रमेंट के लिए बताया था, ये इसका मेज़रमेंट है, क्योंकि प्लेट्स डालने के बाद इसकी जो फिटिंग है काफ़ी चेंज हो जाती है। तो फिटिंग का निशान जब हम इसकी फिटिंग करेंगे तो लगाएंगे प्लेट्स डालने के बाद। अब दोस्तों आगे का निशान लगाने के बाद हम इसी तरह से बैक में भी निशान लगा लेने हैं। आगे तीन प्लेट्स डलती हैं और जो पीछे वाला भाग होता है सूट का उसमें केवल दो प्लेट्स डलती हैं, वो भी सेंटर वाली ये वाली। तो उसके लिए दोस्तों ये देखिए, आप चाहो तो इस प्रकार, इस प्रकार से दोबारा निशान लगा लें। साढ़े दस हमें यहाँ से लेना है और साढ़े तीन इधर से। प्लेट्स की जो दूरी रखी थी हमने साढ़े सात, साढ़े तीन इंच आपको इधर से रखना है। और इसी प्रकार से जिस प्रकार से हमने आगे निशान लगाए थे उसी तरह आप इसमें पीछे भी निशान लगा लें। तो दोस्तों ये देखिए, ये निशान लगाने के बाद आप चाहो तो इस तरह से भी निशान उठा सकते हो। ये देखिए, इसको पॉइंट को आपको यहाँ से पकड़ना है, इस पॉइंट को इधर से पकड़ना है और इन पॉइंट्स को आपस में मिलाते हुए आप इस तरह से इसमें प्लेट्स के निशान लगा लें। तो दोस्तों ये था बिल्कुल आसान तरीका इस platowalasuit की cutting का। अब मैं आपको बताता हूँ किस प्रकार से इसमें प्लेट्स डलेंगी और कैसे इसकी fitting होगी। तो दोस्तों ये देखिए सूट, अब इसमें लगाऊंगा प्लेट्स में। सबसे पहले मैं इसमें सेंटर की प्लेट लगाऊंगा। ये निशान लगाए हुए हैं। अब इस निशानों को आपने इस प्रकार से पकड़ना है और प्लेट्स लगाते समय आपको इस प्रकार से देखिए सिलाई लगानी है। दोस्तों ये जो प्लेट है, इस प्लेट का आपको ध्यान रखना है। जिस प्रकार से ये देखिए मैंने ये इसमें ये ट्रायंगल शेप दी है, सिलाई लगाते समय आपको ट्रायंगल शेप नहीं देनी, कहने का मतलब आपको इस जगह चोंच नहीं बनानी, आपको इधर से गोलाई ही लेनी है। और इस प्रकार से ये देखिए दोस्तों एक प्लेट मैंने डाल दी है। अब इसी तरह मैं दूसरी प्लेट डालूंगा इसमें।
दोस्तों अब हम लगाएंगे इसमें साइड वाली प्लेट्स। ये जो निशान है इस निशान को आपने इस प्रकार से उठाना है। ये देखिए जो चौक है और चौक का जो निशान लगाया है, और ये वाली प्लेट्स दोस्तों हमें आधा इंच की डालनी है टोटल, या फिर आप ये जो एक बूट होता है एक बूट के बराबर इस प्लेट को डालना होता है। ये बीच वाली प्लेट थोड़ी सी बड़ी डलती है, साइड की प्लेट बिल्कुल थोड़ी कम डलती है। ये देखें दोस्तों, ये वाली प्लेट में थोड़ा सा मार्जिन ज़्यादा है और इसमें जो मार्जिन है सिर्फ एक पैर का मार्जिन है, जिसे हम आधा इंच से भी थोड़ा कम बोलते हैं। इसी प्रकार दोस्तों अब इस प्लेट्स को लगाना है। ये आपको सेम इसी निशान पर उठा लेना है इसको। एक दो प्लेट डाल दिए हैं मैंने, यानी कि टोटल चार प्लेट डल चुकी हैं। अब हम डालेंगे ये वाली प्लेट्स। तो दोस्तों इस तरह से देखिए ये प्लेट्स मैंने डाल दी हैं और प्लेट्स डालने के बाद इसका जो इस प्रकार से एक अच्छा सा लुक आ गया है। तो दोस्तों जिस तरह से मैंने आगे वाले भाग में प्लेट्स डाली, इसी तरह से आपको पीछे वाले भाग में प्लेट्स डालनी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए आगे वाला ये भाग है, पीछे भी हमने प्लेट्स इसी प्रकार से लगा ली है। तो दोस्तों अब हमने इसमें आगे वाले जो भाग है यहाँ पर cutting नहीं करी थी, अब हम इसकी करेंगे आगे से cutting. cutting करने के लिए दोस्तों इसको इस प्रकार से आपको डबल करना है और जिस तरह से हम नॉर्मल सूटों में cutting करते हैं आगे वाले भाग की, उसी प्रकार से आपको इस जगह से इसको बराबर रखते हुए इसकी आप हल्की सी छटाई कर दें। और आगे वाला जो भाग होता है पीछे वाले भाग से थोड़ा छोटा ही कटता है, तो इसकी आप हल्की सी cutting इधर से भी कर दें। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से ये देखिए इसकी मैंने cutting कर दी है। तो दोस्तों अब करना क्या है, अब आपको आगे और पीछे का दोनों पार्ट्स हैं जो इनको इस प्रकार से आपस में मिलाकर बराबर से रखना है। आप चाहो तो पहले इसमें गले बना सकते हो, परंतु दोस्तों गला बाद में भी बन सकता है इसमें fitting लगाने के बाद। अब fitting लगाने के लिए करना क्या है दोस्तों, बराबर रख लिया है। अब आप इस चीज़ को गौर से देखें, ये जो मैंने प्लेट्स लगाई है, ये वाली प्लेट लगाने के बाद दोस्तों इस जगह से देखिए ये जो कपड़ा है दोनों ही तरफ से आधा आधा इंच कम हो गया है। तो आपको इस कपड़े को बराबर नहीं मिलाना इस तरह से। आप कहीं सोचो इसको मिलाकर आप सिलाई लगाओ, जो भी दोनों तरफ से कपड़ा आधा आधा इंच कम हुआ है उस कपड़े को आपने दोनों तरफ बराबर का डिस्टेंस रखते हुए, जिस प्रकार से देखिए मैंने इसको रखा है, उसी हिसाब से इसमें fitting के निशान लगाने हैं। और fitting के निशान लगाते समय आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है दोस्तों, ये जो प्लेट्स होती हैं, ये जो प्लेट्स हैं, आप इनको नीचे की तरफ करना है आपको, इसको ऊपर की तरफ नहीं करना। ये देखिए, ये जो प्लेट्स हैं, जब हम सिलाई लगाएंगे इसमें तो नीचे की तरफ होनी चाहिए। अब इसमें फिटिंग का निशान लगाना कैसे वो आपको बता देता हूँ। दोस्तों इसका जो सीना था, सीने का नाप है पैंतीस इंच, तो पैंतीस में हम तीन इंच एक्स्ट्रा ऐड करते हैं तो हो जाता है छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस। और अड़तीस का दोस्तों जो आधा हिस्सा होता है वो होता है उन्नीस इंच। आपको उन्नीस इंच पर एक निशान लगाना है। तो ये जो निशान उन्नीस इंच पर लगेगा, ये देखिए, आपको सबसे पहले एक सेंटर में निशान लगाना है और उसके हिसाब से आप चाहो तो या फिर दोनों ही तरफ से बराबर आप इसमें गैप छोड़ते हुए उन्नीस इंच पर एक आपको निशान लगाना है। तो ये देखिए दोस्तों, ये टोटल उन्नीस इंच है और दोनों तरफ से मैंने बराबर डिस्टेंस इसमें दिया है। तो ये जो मैं ब्लू कलर के चौक से निशान लगा रहा हूँ, ये इसकी फिटिंग के निशान से। कमर इसकी दोस्तों है तीस इंच, तीस में हम तीन इंच एक्स्ट्रा ऐड करते हैं तो वो हो जाता है तैंतीस, और तैंतीस का जो आधा होता है दोस्तों वो होता है साढ़े सोलह। इसी प्रकार से आपको साढ़े सोलह इंच पर एक निशान लगाना है, दोनों तरफ से बराबर गैप देते हुए। अब दोस्तों हिप्स का निशान लगाना है। हिप्स इसके हैं पैंतीस, पैंतीस और तीन होते हैं अड़तीस, और अड़तीस का आधा होता है, ये देखिए दोस्तों, उन्नीस इंच। तो आपको उन्नीस इंच पर एक निशान लगाना है और इन निशानों को आपस में आपको मिला देना है। तो दोस्तों इस प्रकार से देखिए, जो मैंने जब इसकी cutting करी थी तो cutting पे इसका जो निशान था ये देखिए ये वाला था, जो आधा इंच एक, एक इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया था टोटल यहाँ से, वो इसके अंदर कवर हो गया है। और fitting का निशान है दोस्तों, ये देखिए एक इंच के डिस्टेंस पर अब इधर आ चुके हैं। और सिलाई लगाते समय ये जो आपको गैप दिख रहा होगा, ये वाला कपड़ा छोटा है, तो आपको इसी तरह से दोनों तरफ बराबर का गैप देते हुए इस कपड़े को बाहर आ रहा है तो आने दो, तो आपको fitting इसकी करनी है। अब ये जो निशान है इस निशान पर आपको सिलाई लगानी है और सिलाई लगाने के बाद दोस्तों ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा उसकी आप cutting कर सकते हो। तो इस तरह से दोस्तों fitting के निशान लगा दिए हैं मैंने और सिलाई लग जाएगी। और उसके बाद ये जो पीछे वाला भाग है थोड़ा सा ये भी बढ़ चुका है, क्योंकि इधर से आधा इंची प्लेट्स गई थी तो ये कपड़ा छोटा पड़ गया था, तो इसकी भी आप बराबर cutting करके इसका घेरा फोल्ड करेंगे। अब मैं आपको bataunga कैसे इसकी सिलाई करेंगे। सिलाई लगाने के बाद आपको इसके बगल में एक सिलाई और लगानी है। तो फ्रेंड्स ये देखें जिस प्रकार से मैंने इसमें ये सिलाई लगाई है, अब आपको उसी प्रकार इधर भी सिलाई लगा लेनी है। मार्जिन जो भी इसका ये देखिए, इसको आप इस प्रकार से बराबर कर सकते हो। ये एक्स्ट्रा जो कपड़ा है इसको निकलने दें बाहर, क्योंकि ये जो एक्स्ट्रा इसलिए निकल रहा है क्योंकि इधर से भी इसमें प्लेट्स डालने के बाद ये कपड़ा छोटा हो गया था और हमने ये प्लेट इसमें साइड वाली प्लेट्स भी डाली है।
तो दोस्तों इस प्रकार से देखिए ये जो है दोनों तरफ सिलाई लगा ली है। दोस्तों मुझसे बहुत से कमेंट्स मुझे लोगों के आते हैं, वो मुझे कहते हैं कि सर आप तीन इंच की लूजिंग क्यों देते हो। दोस्तों तीन इंच की लूजिंग मैं इसलिए देता हूँ क्योंकि बिल्कुल सफिशिएंट नाप रहता है, ना इसमें ज़्यादा लूज़ होता है ना टाइट होता है। आप चाहो अगर आपको लगे तीन इंच लूजिंग ज़्यादा तो आप तीन की जगह ढाई इंच या फिर दो इंच की लूजिंग भी दे सकते हो। तो दोस्तों इस प्रकार से ये जो था platowalasuit हमारा हमने बना लिया है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जो फार्मूला है शायद पसंद आया होगा। बाकी फुल डिटेल्स के लिए किस प्रकार से इस सूटों की cutting वगैरह होती है, कैसे stching होती है, मैं वीडियो में लिंक डाल दूँगा।